Welcome back to our channel car coat auto painting. आज हमारे पास और एक आ चुका है नया प्रोजेक्ट जो है Maruti wagonar, जिस पे हम फुल बॉडी पेंटिंग का काम करने वाले हैं। फिलहाल डेंटिंग का काम लगभग ख़त्म हो चुका है। गाड़ी पे एक मेजर एक्सीडेंट हुआ था जिसके कारण गाड़ी का एक साइड पूरा डैमेज हो चुका था। अभी डेंटिंग करके उसको रिपेयर कर दिया गया है। अभी हम गाड़ी पे सेंडिंग का काम चालू करेंगे। सेंडिंग का काम करने के बाद हम बॉडी फिलर का यूज़ करेंगे। बने रहिए वीडियो पे। अगर आप में से चैनल पे कोई नया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्वार्टर पैनल पे भी कुछ डेंट था, उसको भी हमने रिपेयर किया है, आप देख सकते हैं। अभी रूफ में भी डेंटिंग का काम ख़त्म हो चुका है।
चलिए आप लोगों को दिखाते हैं हम गाड़ी पे पेंटिंग का काम कैसे करते हैं।
डेंटिंग का काम ख़त्म हो जाने के बाद गाड़ी हमारे पास आ चुका है पेंटिंग प्रोसेस पे। अभी हमने सेंडिंग का काम ख़त्म करके हमने बॉडी फिलर का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ डेंटिंग का काम हुआ था वहाँ पे हमने बॉडी फिलर का यूज़ किया है। अभी हम दूसरे लेयर अप्लाई करेंगे जो बॉडी फिलर है वो आप देख सकते हैं। हम क्वार्टर पैनल पे अप्लाई कर रहे हैं, जहाँ पे अच्छा खासा डेंट है वहाँ पे हम सरफेस को एक लेवल करने के लिए हम बॉडी फिलर को अप्लाई कर रहे हैं, ताकि जब हम फाइनल पेंट करेंगे तब कोई अप डाउन नज़र नहीं आना चाहिए। वीडियो पे बने रहिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो पे एक लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड सर्कल पे ज़रूर शेयर करना। को हम अच्छे तरीके से अप्लाई कर लेने के बाद हम सेंडिंग के लिए जाएंगे। थोड़ा सा ड्राई होने देंगे, बाद में हम सेंडिंग के लिए जाएंगे।
चलिए आप लोगों को दिखाते हैं पुट्टी अप्लाइंग प्रोसेस।
फाइनल पुट्टी को गाड़ी पे अप्लाई कर लेने के बाद हम अभी सेंडिंग के लिए जाएंगे। पुट्टी को हम सेंडिंग करने के लिए यूज़ करेंगे सिक्सटी ग्रिट का सैंड पेपर। गाड़ी की मेजर एक्सीडेंट हो जाने के बाद गाड़ी की दोनों दरवाज़ा पे एक जो ऊपर का लाइनिंग रहता है वो मिट चुका है, सामने की फेंडर पे भी। उसको हम दोबारा रिपेयर करने के लिए हमने मास्किंग टेप का यूज़ किया है और पुट्टी से कवर करके हम उसको ग्रुप को हम उठाएंगे।
आप देख सकते हैं एक साइड को थोड़ा ऊपर रखेंगे और एक साइड को थोड़ा नीचे रखेंगे ताकि जो एग्जैक्ट प्रॉपर लाइनिंग है वो आ सके। पे जो हमने बॉडी फिलर का यूज़ किया था वो ड्राई हो जाने के बाद हम अभी सेंटिंग के लिए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं अच्छे से सेंटिंग करेंगे, साइड को भी हम मिलाएंगे अच्छे तरीके से ताकि बाद में अप डाउन नज़र ना आए। पे फर्स्ट स्टेप सेंटिंग का काम ख़त्म हो चुका है। अभी फिर से हम बॉडी फिलर का यूज़ करेंगे। जहाँ जहाँ हमें डेंट नज़र आ रहा है वहाँ पे हम फिर से बॉडी फिलर यूज़ करेंगे। फिलर बॉडी फिलर का यूज़ करने के बाद हमने उसको सेंड कर लिया है। आप देख सकते हैं पे हमने मास्किंग भी कर लिया है। और अभी हम सर्वेसर के लिए जाएंगे, गाड़ी पे सर्वेसर मारेंगे। सर्वेसर मारने के बाद सॉफ्ट कार्ड पुट्टी का यूज़ करेंगे। सॉफ्ट कार्ड पुट्टी का अप्लाई हो जाने के बाद गाड़ी अब सेंडिंग हो रहा है, आप देख सकते हैं।
लगभग नब्बे परसेंट सेंडिंग का काम कंप्लीट हो चुका है। पीछे की डिग्गी का और क्वार्टर पैनल का सेंडिंग का काम लगभग ख़त्म हो चुका है और दोनों दरवाज़ा का अंदर बाहर से सेंडिंग का काम कंप्लीट हो चुका है। जो सेंडिंग करने के लिए हम पेपर यूज़ कर रहे हैं, वन फिफ्टी का ग्रिड पेपर है। बिल्कुल धीरे धीरे से सेंडिंग करेंगे और साइड को मिलाएंगे ताकि एक प्रॉपर फिनिशिंग आ सके। गाड़ी पे प्रॉपर सेंडिंग का काम हो जाने के बाद हम अच्छे तरीके से टेपिंग करके फिर से हम सर्वेसर और एक कोट मारेंगे। फाइनल पुट्टी का सेंडिंग हो जाने के बाद गाड़ी रेडी है अभी सर्वेसर के लिए। आप देख सकते हैं जो दोनों दरवाजे पे और सामने का फेंडर पे हमने ग्रुप को अच्छे तरीके से एक प्रॉपर लाइनिंग दिया है। आप लोगों को दिखाते हैं how to apply सर्वेसर। हम सर्वेसर गाड़ी पे कैसे मारते हैं, चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। दरवाजे के अंदर भी हमने पुट्टी का सेंडिंग ख़त्म कर लिया है, अभी सर्वेसर मारेंगे। आप देख सकते हैं हमारा सर्वेसर का काम लगभग ख़त्म हो चुका है। अभी हम रूफ पे सर्वेसर मारेंगे। सर्वेसर को हमने थोड़ा ब्लूइश रखा है क्योंकि गाड़ी में जब हम बेसकोट मारेंगे उसका काम आए। गाड़ी का कलर रहने वाला है ब्रिज ब्लू, मारुति का ब्रिज ब्लू, इसलिए हमने सर्वेसर में थोड़ा ब्लूइश किया ताकि बेसकोट पे हमें एक प्रॉपर कलर का शेड मिल सके।
अभी गाड़ी की कलर को लेके एक प्रॉब्लम हो गया कि कस्टमर की पहले डिमांड थी कि गाड़ी सेम टू सेम कलर रहने वाला है, लेकिन अभी वो कह रहे हैं कि उनका आरसी रिन्यू हुआ है तो नया कलर जो है वाइट आया है, तो उनको वाइट करवाना है। अभी फाइनल डिसीजन नहीं लिया है, चलिए देखते हैं क्या लेते हैं और कौन सा कलर करवाते हैं। गाड़ी पे फुल बॉडी कर रहे हैं तो एक अच्छा नया सा कलर वो चूज़ करेंगे। उस थोड़ा टाइम लिया है हमसे, तो ये हमारा पार्ट वन रहने वाला है और फुल पेंटिंग प्रोसेस हम पार्ट टू में दिखाने वाले हैं। सर्विसर का काम कंप्लीट हो जाने के बाद हमने चेक पुट्टी का भी यूज़ कर लिया था, लेकिन अभी कलर को लेके थोड़ा इशू आ रहा है, तो देखते हैं पार्ट टू में कौन सा कलर कस्टमर की डिमांड में है। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना क्योंकि पार्ट टू बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। Thanks for watching car coat auto painting.